So thirty days hair regrowth challenge में बहुत सारी ऐसी रेमेडीज़ मैंने आपको शेयर की हैं जो कि किफ़ायती हैं, मींस घर पे बने हुए इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करके हम इसको कर रहे हैं। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव जो फीडबैक आ रहा है वो और ज़्यादा मुझे मोटिवेट कर रहा है कि मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे वीडियोस लाऊं। सो आज हमारे thirty days hair regrowth challenge का डे नाइन और जो लोग नए हैं उनको मैं शेयर कर दूं कि थर्टी डेज़ के चैलेंज में आप अपने बालों में विजिबल रिजल्ट देखेंगे अगर आपने इसको Day 1 से स्टार्ट किया या जो चीज़ें मैं बता रही हूँ उसको अगर आप फॉलो करते हो तीस दिन के लिए लगातार, तो आपके बालों में विजिबल रिजल्ट्स मीन दूसरे लोग आपको बोलेंगे कि हाँ आपके बालों में कुछ ना कुछ फ़र्क आया है। सो मेन कंसर्न हमारा है बालों को ग्रो करना, थिक करना और अपने ग्रे हेयर को कवर करना। सो, आज डे नाइन में मैं आपको शेयर करूंगी एक ऐसा मैजिकल Hair Toner जो कि आपके ग्रे हेयर को कवर करेगा, साथ ही साथ आपके बालों को रीग्रो करेगा और ये जो है ये इजीली आपके घर पे बन जाएगा। कुछ इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं, अगर उसमें से एक दो नहीं हो तो उसको स्किप कर सकते हैं, जिसको मैं आपको शेयर करूँगी कि कौन सा आप रख सकते हो, कौन सा स्किप कर सकते हैं। लास्ट के सात दिनों में हमने बात की थी homemade shampoo, hair rinse, hair serum, साथ ही साथ मैंने आपको टू स्टेप हिना इंडिगो करके दिखाया और उसके बाद मैं बहुत अच्छा से एक वीडियो लेके आने वाली हूँ। टू स्टेप हिना इंडिगो के बाद क्या ऐसी प्रोसेसिंग करें कि हमारे बाल दो महीने तीन महीने चले। आज डे नाइन में मैं आपको शेयर कर रही हूँ जो रेमेडी, ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करिएगा। सबसे पहले आपने लेने हैं मूंग। जी हाँ, हरे मूंग जो होते हैं वो आपने लेने हैं और उसको रात को सोक करके रख देना है। दो चम्मच के जितने मैंने लिए उसको पहले अच्छे से धो लिया और उसके बाद सोक कर दिया। और ये जो है ये पानी हम यूज़ करेंगे इस टॉनिक को बनाने के लिए। साथ ही साथ ये जो हरे मूंग हैं इसके आप स्प्राउट्स निकाल लीजिएगा या खाने में यूज़ कर लीजिएगा। ये पानी हमने स्ट्रेन कर लिया है और उसके बाद मैंने एक पैन लिया है, उसके अंदर पानी डाल दिया है। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे कोरिएंडर लीव्स, धनिया की पत्ती ली है मैंने। और कोरिएंडर लीव्स का हेयर मास्क काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है आपके हेयर ग्रोथ के लिए, आपके हेयर लॉस से फाइट करता है, नेचुरल एंड एसेंशियल न्यूट्रिएंट होता है जो कि आपके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है और इस जूस को अप्लाई करने से आपके बाल लॉन्ग और शाइनी भी होते हैं। उसके बाद मैंने ऐड किया है यहाँ पे black tea leaves. Black tea leaves hair loss को कम करने की प्रॉपर्टीज़ होती हैं, हेयर ग्रोथ को स्टिमुलेट करता है, आपके स्कैल्प से ऑयलीनेस को कम करता है, डैंड्रफ को ट्रीट करता है। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने लिया है यहाँ पे रोज़मेरी। रोज़मेरी जो है हमारे बालों की ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ और आपके नर्व की ग्रोथ को ठीक करता है, ब्लड के सर्कुलेशन को अच्छा करता है, ड्राई और ईची स्कैल्प में ठीक होता है, प्री मेच्योर ग्रेइंग को भी ये ठीक करता है। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे स्पिनच।
स्पिनच मीन्स पालक मैंने ली है, इसमें विटामिन ए, विटामिन के होता है, मैग्नीशियम होता है, आयरन और जिंक होता है। ये आपके हेयर को डैमेज नहीं होने देता, आपकी स्कैल्प की हेल्थ को बूस्ट करता है, हेयर ग्रोथ को स्टिमुलेट करता है। साथ ही साथ स्पिनच का हेयर मास्क भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे अदरक। नाउ अदरक थोड़ी सी ली है मैंने और उसको भी इसमें ग्रेट करके डाल दिया है। अदरक काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है आपके हेयर की रीग्रोथ के लिए, हेयर फॉलिक्स को नरिश करने के लिए, स्कैल्प हेल्दी स्कैल्प के लिए, हेयर फॉल को कम करने के लिए। और इसके अंदर मैंने एक गिलास के जितना पानी डाल दिया है और उसके बाद इसको अच्छे से बॉयल होने के लिए छोड़ दिया है। स्लो फ्लेम पे बॉयल करेंगे जब तक कि ये आधा नहीं रह जाता और इसको आप छान लेंगे। नाउ इनमें से अगर आपके पास लाइक रोज़मेरी नहीं हो, आप इसको स्किप कर सकते हैं, उसकी जगह एक दो बूंद रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की डाल सकते हैं, या फिर आप नॉर्मल जो चीज़ें आपके पास हैं, जिनमें से कुछ भी चीज़ें आपके पास है, आप उसका ही Hair Tonic बना सकते हैं और इसको आप स्टोर कर सकते हैं दो से तीन दिन के लिए। आपने इस Hair Tonic को अप्लाई करना है अपनी स्कैल्प में और इसको छोड़ देना एयर ड्राई होने के लिए, और आपने ये यूज़ करना है दो बार दिन में और अपने स्कैल्प पे अप्लाई करके एयर ड्राई होने के लिए छोड़ दे और कंघी करके अपनी चोटी बना दे। नेक्स्ट डे मिलते हैं बहुत अच्छी रेमेडी के साथ। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर करिएगा। आगे मिलते हैं अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।